Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम afgani salwar की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये दो मीटर फैब्रिक लिया है। अब सबसे पहले हमें इसको, जो इसकी लंबाई वाली जो साइड है, उस तरफ हमें इसको डबल फोल्ड करके रखना है। ये देखिए, लंबाई वाली साइड में मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। अब चौड़ाई वाली साइड में हम इसमें एक फोल्ड और करेंगे। अच्छे तरीके से हम इसको सेट कर लेंगे और इधर से हम इसमें एक फोल्ड और करेंगे। और जो बंद वाली साइड है वो मैंने अपनी तरफ रखी है फ्रेंड्स। कपड़े को बिल्कुल सीधा कर लेंगे। अब हमें ऊपर की तरफ इलास्टिक अटैच करना है इसमें, तो उसके लिए हम दो इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पे हम इलास्टिक लगाएंगे। अब स्केल से हम इसमें एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम लंबाई का निशान लगाएंगे, तो जो ऊपर हमने इलास्टिक के लिए जो निशान लगाया है उसको छोड़ते हुए नीचे हमें तैयार लेंथ इसकी उनचालीस इंच चाहिए फ्रेंड्स, तो इसमें हम हाफ इंच कम करके निशान लगाएंगे। ये मैंने साढ़े अड़तीस इंच पे निशान लगाया है। अब इस निशान को बिल्कुल सीधा कर लिया है। अब हमें क्या करना है, नीचे हमें मोहरी के लिए निशान लगाना है, तो तैयार मोहरी मुझे साढ़े छः इंच चाहिए, तो हम इसको डबल करके निशान लगाएंगे। तो मैंने तेरह इंच पे निशान लगाया है इस पर। और अब हम आसन के लिए निशान लगाएंगे, तो जो खुली वाली साइड है उधर से हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे और लंबाई हमने इसकी रखी है तेरह इंच। इस तरह से हम इसमें एक क्रोच बना लेंगे। अब हम इसकी गोलाई कर देंगे और जो नीचे की तरफ हमने मोहरी के लिए निशान लगाया था उस निशान को हम ऊपर आसन से मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे। सेम जो हम सिंपल Salwar में जो निशान लगाते हैं सेम उसी तरीके से। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए, मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब मैंने ये कैनवास पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई हमने डेढ़ इंच ली है और इसकी लंबाई जो हमारी मोहरी का जो नाप है तेरह इंच वो मैंने रखा है। और ये मैंने एक कपड़ा लिया है, इसकी सीधी वाली साइड हमें नीचे की तरफ रखनी है और ऊपर हमें इस कैनवास पट्टी को प्रेस से चिपका लेना है। उसको भी हम सेम इसी तरह तरीके से चिपका लेंगे और साइड में जितना भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है लंबाई वाली साइड में उसकी हम कटिंग कर लेंगे। और जो कैनवास पट्टी हमने चिपकाई है उसके दोनों तरफ हाफ हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रहना चाहिए फ्रेंड्स। ये देखिए, अब हमने सेम साइज़ की दो पट्टियाँ और कट करी है।
अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो ये देखिए, जो ये वाला हमारा कपड़ा है इसको हम नीचे की तरफ रखेंगे। सीधी वाली साइड जो है इसकी ऊपर की तरफ रहेगी और इसको हम इस तरह से रखेंगे। और जो कैनवास के साइड में जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, हमने इसकी सिलाई कर ली है। और इस तरफ जो हाफ इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम फोल्ड करके एक क्रीज लाइन बना लेंगे और सेम तरीके से हम दूसरे कपड़े को भी सिलाई करेंगे। इस तरह से हम इसको तैयार करके रख लेंगे। ये देख लीजिए, हमने इनको सिल लिया है और इसके ऊपर हमने आयरन भी कर लिया है, हाफ इंच कपड़ा मोड़ते हुए दोनों तरफ से। ये हमने Salwar का कपड़ा लिया है और जो नीचे हमने पोंचे के लिए जो कटिंग की थी वहाँ पे हमें डेढ़ इंच कपड़ा छोड़ते हुए इसके अंदर हमें गैदर्स ऐड करने हैं। इसके अंदर हम गैदर्स बना लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसमें प्लेट्स भी डाल सकते हो छोटी-छोटी। मैंने इसके अंदर गैदर्स बनाए हैं। और ये हमें जो नीचे पोंचे, पोंचे के लिए जो हमने पट्टी कट की है सेम उसी साइज़ का हमें तैयार करना है। लास्ट में डेढ़ इंच कपड़ा छोड़, प्लेन हम छोड़ेंगे, उसके ऊपर हम प्लेट्स नहीं लगाएंगे। ये देखिए, ये देखिए हमने सेम साइज़ का इसको बना लिया है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो इसको हम इस तरह से खोलेंगे और सीधी वाली साइड हमें ऊपर की तरफ रखनी है और इसके ऊपर हम अपने Salwar के पोचे को इस तरह से रखेंगे और जो हमने क्रीज लाइन बनाई थी उसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इस कपड़े को हम उल्टी तरफ घुमाएंगे इस तरह से। अब हम इसके ऊपर एक, इस कपड़े को हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगाएंगे। तो इसके अंदर हमें एक लेस भी लगानी है फ्रेंड्स। ये हमने लेस ली है, इसको हम इसी के अंदर अटैच करेंगे। इस तरह से रख के हमें इसके ऊपर सीधी सिलाई लगा लेनी है। बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है फ्रेंड्स ये Salwar, आप एक बार ट्राई कीजिए, बहुत सुंदर बन के रेडी होगी ये Salwar.
और सेम तरीके से हमें दूसरा पोचा भी फ्रेंड्स बना लेना है। और नीचे की तरफ हमने एक इसमें लेस और लगानी है, तो ये हमने दूसरी लेस ली है। अब हम इसके ऊपर भी एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने इसको बना के रेडी कर लिया है। दोनों पोचे हमारे तैयार हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, ऊपर आसन पे हमें सिलाई लगानी है। तो सीधी वाली जो साइड है कपड़े की वो हमें अंदर की तरफ रखनी है और यहाँ पे भी हम दोनों तरफ से हम आसन की सिलाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, कपड़े को हमें खींचते हुए एक सिलाई लगा ली है और अब हम इसके अंदर छोटे-छोटे कट लगाएंगे। दोनों आसन को हमें सेम तरीके से सिलाई लगानी है। ये हमने इधर से भी सील लिया है। अब हम इसको इस तरह से सीधा करेंगे और ऊपर से हमें हाफ इंच कपड़ा फोल्ड करके चारों तरफ एक सिलाई लगानी है ताकि इलास्टिक हमारा जो है वो आसानी से हम लगा सकें। पहले हम हाफ इंच को फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इलास्टिक अपना लेंगे। तो बत्तीस मेरी कमर है तो मैंने छब्बीस इंच का इलास्टिक लिया है। आपको जितना टाइट लूज चाहिए आप अपने हिसाब से ले सकते हो। और हम इसको इस तरह से रख के देखेंगे और इलास्टिक के बिल्कुल एक पैर की सिलाई इधर हमें कपड़ा रखना है और इसके ऊपर हमें एक सिलाई लगा लेनी है। चारों तरफ से हमें इसको सील लेना है और एक तरफ से हमें इसको दो इंच करीब खुला रखना है। ये देखिए ये हमने जो खुला रखा है इसके अंदर हम इलास्टिक अटैच करेंगे। सेफ्टी पिन हमने इसमें लगा के इसको इसके अंदर इस तरह से डाल लेंगे। ये देखिए अब दोनों इलास्टिक को हमें इस तरह से रखना है ऊपर और इसके ऊपर हमें दो सिलाई लगानी है। ये देखिए हमने इसको सील लिया है। अब हम इसको इस तरह से सेट करेंगे और जो खुला वाला जो हमारा भाग है इसका उसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगा लेनी है ताकि ये बंद हो जाए। ये देखिए हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। अब हम इसको इसकी जो प्लेट्स हैं ऊपर उसको हम अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे चारों तरफ बिल्कुल इक्वल। ये देख ली। अब हम इसके बीच में एक सिलाई और लगाएंगे। तो इलास्टिक और कपड़े को हम बराबर खींचते हुए एक सिलाई लगाएंगे इसके बीच में बिल्कुल, ताकि जो हमारा इलास्टिक है वो इधर उधर ना भागे, इसलिए हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे बीच में। ये देखिए हमने इसको सिल लिया है और नीचे की तरफ अब हमें पोचे के ऊपर सिलाई लगानी है। तो जितना हमें तैयार पोचा चाहिए उसके ऊपर हम एक निशान लगाएंगे। मुझे साढ़े छः इंच चाहिए और इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा देंगे चारों तरफ।
दूसरा जो हमारा पहुंचा है फ्रेंड्स, उसको भी हमें साढ़े छः इंच पे निशान लगा के एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने इसको सिल लिया है। अब आयरन से हम इसको सीधा कर लेंगे बिल्कुल। ये Salwar हमारी बनके फ्रेंड्स रेडी है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो बनाऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching my video.